Ten Fingers चैनल में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा छः की गणित का प्रश्नावली दो दशमलव एक का प्रश्न क्रमांक चार एवं पाँच हल करेंगे। प्रश्न क्रमांक चार इस प्रकार से है, बत्तीस और तिरपन के बीच कितनी पूर्ण संख्याएँ हैं? तो यहाँ पर हम हल करेंगे। हम सबसे पहले तिरपन में से बत्तीस को घटाएँगे, तो ये तो हमारा हो जाएगा एक, यहाँ तीन में से दो गए एक और पाँच में से तीन गए दो। अब पुनः इसमें से एक घटाएँगे। क्यों घटाएँगे आपको हम बताते हैं। ये बचा बीस, तो हम लिखेंगे बत्तीस और तिरपन के बीच बीस संख्याएँ, बीस पूर्ण संख्याएँ होंगी। बत्तीस व तिरपन के बीच बीस पूर्ण संख्याएँ होंगी। अब बताते हैं हम आपको कि ये इक्कीस क्यों नहीं लिखा हमने, बीस ही क्यों लिखा है। ये देखिए जो इक्कीस है इसमें हमारा तिरपन भी शामिल है, क्योंकि हम बत्तीस में इक्कीस जोड़ेंगे तिरपन आ जाएगा। इसका अर्थ मतलब हुआ कि ये जो इक्कीस है उसमें हमारा तिरपन भी शामिल है, और यदि हमको तिरपन भी हटाना है तो इसमें से हम एक और माइनस कर देंगे तो आ जाएँगे बीस। आप ऐसे फिंगर पे गिन के देख लीजिए, आप गिनिए बत्तीस के बाद तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, इस तरह से आप गिनिए तो आपकी क्या आ जाएँगी, तिरपन तक पूरी पूरी इक्कीस संख्या आ जाएँगी, जहाँ आपका तिरपन खत्म होगा। और हमें तिरपन को नहीं लेना है तो इसलिए हमने इसमें से एक फिर से माइनस किया। अब इसी का प्रश्न क्रमांक पाँच, प्रश्न क्रमांक पाँच में हमसे पूछा गया है निम्न के परवर्ती लिखिए। परवर्ती का मतलब होता है उसके ठीक बाद आने वाली संख्या, और ठीक बाद आने वाली संख्या कैसे निकालते हैं, उसमें एक जोड़ के। कोई भी संख्या का हम परवर्ती बोले, आपसे हम बोले बावन का परवर्ती, तो कैसे निकालेंगे? पता तो है कि बावन का तिरपन आता है, लेकिन कैसे आता है? बावन में एक हमने जोड़ा तो तिरपन आ गया, तो बावन का परवर्ती तिरपन। इसी तरह से हम कोई भी बड़ी संख्याएँ ले सकते हैं। अब ये देखिए छः अंकों की संख्याएँ, सात अंकों की संख्याएँ हैं, तो इनके हम परवर्ती निकालने के लिए सेम वही करेंगे प्रोसेस, एक जोड़ते जाएँगे। तो ये ए वाला जो है इसमें हम लिखेंगे, ये हमें पूरी संख्या पढ़ने से मतलब नहीं है, केवल ये पूरी संख्या हम लिख लेंगे का परवर्ती। तो इसको हम साइड में लिखेंगे संख्या को, और इसमें हम एक जोड़ देंगे। ये हमने एक जोड़ दिया तो ये तो हो गया एक और एक दो, और पूरी संख्या हमारी वैसी रहेगी। अभी ये आसान था, पर जहाँ पर ये नौ आ जाएगा वहाँ पर हम आपको रफ में जोड़ के अलग से देखना पड़ेगा। तो हम लिखेंगे इस संख्या का परवर्ती, ये हो जाएगा हमारा दो सौ चवालीस जीरो सात सौ दो। अब हम यहाँ पर कॉमा लगा देंगे, पहला कॉमा तीन अंकों के बाद, उसके बाद दो दो अंकों के बाद। इसी का बी भाग है, इसमें है एक डबल ज़ीरो और ये एक सौ निन्यानवे, ये हमने संख्या लिख ली। अब यहाँ पर ये देखिए, हमें इसमें एक जोड़ना है तो एक शून्य शून्य एक नौ नौ, इसमें हम प्लस वन करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा नौ और एक दस, यहाँ पर भी वन कैरी आ गई, ये भी नौ और एक दस, इसकी वन कैरी आई, ये हो गया एक और एक दो, ये शून्य ये शून्य और ये वाला एक। तो एक हज़ार, सॉरी ये जो भी संख्या है का परवर्ती, ये हो जाएगा हमारा एक शून्य शून्य और ये दो शून्य शून्य। अब हम पॉइंट कॉमा लगाएँगे, पहला कॉमा तीन अंकों के बाद, दूसरा कॉमा दो अंकों के बाद। इसी का भाग सी है, इसमें हमसे भाग सी में पूछा गया है, ये संख्या हमें दी है वन ज़ीरो और ये दिए हैं पाँच बार नौ, एक दो, ये दिए हैं हमें पाँच बार नौ, चार और ये पाँच, पाँच बार नौ हो गए। तो हम लिखेंगे एक शून्य और इसका परवर्ती। आप चाहें तो इसको पढ़ के भी देख लीजिए, अभी हमें इसकी आवश्यकता नहीं है कि हम इसको पढ़ के भी बताएँ आपको, तो इसलिए हम सीधी सीधी संख्या लिखते जा रहे हैं। अब इसमें हम एक प्लस करेंगे तो ये तो हो जाएगा नौ और एक दस, इसको एक वन मिल गया तो ये हो जाएगी, ये भी हो जाएगा नौ और एक दस, इसको भी वन मिल गया, ये हो जाएगा नौ और एक दस, ये वाला भी नौ और एक दस और ये वाला भी नौ और एक दस। अब ये जो शून्य था इस, इसके पास भी एक वन की कैरी आ गई है तो ये हो जाएगा एक और ये वाला भी एक। इस तरह से जितने नौ थे उतने शून्य हो गए, पाँच शून्य हो गए और इस शून्य की जगह हो जाएगा एक और इसकी जगह भी हो जाएगा एक। इन संख्याओं को जोड़ते समय बस आपको एक बात ध्यान रखनी है कि जो प्रश्न में संख्या दी है उसको बस आप सही सही उतारें। यहाँ पर भी आप अच्छा दूर दूर करके लिखें और उसमें जोड़ते समय भी थोड़ी सावधानी रखें। तो इसका परिवर्ती हो जाएगा हमारा ये ग्यारह और पाँच शून्य, तीन चार पाँच। अब यहाँ पर हम कॉमा लगाएँगे, पहला कॉमा तीन अंकों के बाद, दूसरा दो अंकों के बाद, तो इस तरह से संख्या होगी हमारी ग्यारह लाख। अब इसी का हमारा डी भाग है, इसमें हमें संख्या दे के रखी है तेईस पैंतालीस छः सौ सत्तर। तो इसका परवर्ती हो जाएगा। इसके लिए हम जोड़ेंगे तेईस पैंतालीस छः सौ सत्तर, इसमें हम जोड़ेंगे एक। तो सीधी सी बात है छः सौ सत्तर का छः सौ इकहत्तर हो जाएगा। यहाँ पर नौ होता तो हम थोड़ी सावधानी ज़्यादा रखनी पड़ती। तो ये हो जाएगा एक और पूरी संख्या वैसी के वैसी रहेगी।
तो इसका परवर्ती ये हो जाएगा हमारा तेईस पैंतालीस छः सौ इकहत्तर। अब यहाँ पर हम कॉमा लगा लेंगे, पहला कॉमा तीन अंकों के बाद और दूसरा कॉमा दो अंकों के बाद। इस तरह से हमारे प्रश्न क्रमांक चार और पाँच हल होते हैं। बस आपको प्रश्न क्रमांक पाँच को हल करने के लिए आपको पूर्ववर्ती और परवर्ती का अर्थ पता होना चाहिए। कई बच्चे पूर्ववर्ती और परवर्ती में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। तो पूर्ववर्ती का मतलब पूर्व अर्थात एक संख्या पहले वाली और पर यानी कि बाद अर्थात एक संख्या बाद वाली। तो आप लोग को पूर्ववर्ती और परवर्ती का मीनिंग पता चल गया होगा। उम्मीद करती हूँ आपके दोनों प्रश्न समझ में आ गए होंगे। फिर मिलते हैं हम अगले क्वेश्चन के लिए अगले वीडियो में। तब के तब तक के लिए टेक केयर।